अब आप सुनेंगे 90.4 FM पे बातो बातो में अपना एडुकेशन पूरा किया है और लगवग 29 वर्ष की ही उम्र में आप एडवाइजरी कमीटी ऑफ इंटर्मो एलेक्टिक सोसाइटी USA के सदस्य वने था वो भी फॉंडर सदस्य सर के नाम पर 18 पेटेंट्स हैं और 49 से ज्यादा इंटर्नाशनल जर्नल्स पें पॉब्ल पूर्ण है वो है कि जो इंडर्स्ट्री में हेलमेट का अपयोग करता है वहां का जो करमचारी उसके लिए हीटिंग कूलिंग हेलमेट का भी निर्मान सर नहीं करवाय था मेकॉन लिम्टेट जो कि राची में अवस्तित बहुत ही परतिश्चित कमपनी है उसमें सर ने विद्वत जन होते हैं वो कभी रिटायर नहीं होते हैं वो तो सिर्फ एक तीथी है और इसके बाद आज जो है सर आरकीडियेफ विश्विद्याले के माननीय कुलपती है सर ने दुनिया के लगभग सभी कोने में जाकर अपने रिसर्च प्रोडक्शन्स के बारे में जो पॉब्लिकेशन्स हैं जो कारी हैं उसके बारे में जानकारी दी इन्होंनी USA, टोरेंटो, कनाड़ा, रशिया, पेरिस और मैं कितनी नाम आपको गिनाऊ साथी बहुत ज़्यादा एवार्ड सर को ही मिला हुआ है, लाइक बेस्ट जिजन एवार्ड और भारत जोती एवार्ड, साथी एवार्ड ऑफ एक्सलेंस फॉर यंग साइंटिस्ट, बेस्ट पेपर कई इनके मिले हुए हैं सर आपके बाइड़ेटा इतना प्रभावी है कि सुनने वाले जो विद्यार्थी होंगे बहुत इंस्पायर्ड होंगे और सब के मन में ये बात होगी कि कैसे हम चैटर जिक सर की तरह बने सर ओवराल ये जर्णी कैसी रही है आपकी देखिए मेरी सुरुवत हुई थी बीएटी मेसरा से मुझे ट्रेनिंग में भेजा गया था इस्रो सटलाइट सेंटर बैंगलव वह मैंने पहले एपल मतलब एरियन पैसेंजर पेलोड एक्सपेरिमेंट जो सटलाइट बना था उसमें मैं काम किया उसका बाद मेरा रिसर् आई है और हुआ से हम निकल कर हमको एक साथ तीन ओफर मिला जो आएटी खड़कपूर, आएटी मुंबाई और देल्ली इन्वेसिटी उस टाइम तो पांचो आएटी था तो आएटी खड़कपूर को अभी आज भी फादर आएटी बोला जाता क्योंकि वो पहला आएटी ह है तो मैंने हुआ जोइन किया मेरा दोनों गाइडी बोत इंटरनेशनल फेम का था उनका अंडर हमको काम करने का सुजग मिला और अपना ग्यान का भी हमरा काफी भृद्धी हुआ एटी सेवन में मैंने हुआ से आएटी खड़कपूर से पास करके हमको मेकोन में रिसर्च डेवलप्मेंट में एटी सेवन में मैंने जोइन किया तब से मैंने मेकोन में था विक वेरियस केपैसिटी जी बीच में मैं तीन साल मेकोन का आर एंडी रिसर्च डेवलप्मेंट और हीच डी का भी हेट थे उसका बाद जब मैं जेनरल मैनेजर का पोस्ट में गए तो मेर अंडर में हाट टेकनोलोजिकल डिपार्टमेंट आया जो हमारा लिए बहुत सोवगव का बात था काम करने का काम सीखने का भी मोका मिला और इंडी भी में उसका अंडर में इंबॉल्ड था तो मैंने काफी रूची के साथ हुआ काम किया काफी चीज मैंने सीखा उसका बात 2018 2018 में वहां से रिटायर करने का बाद 2019 में हमको RKDF इन्वेसिटी ने बुलाया है बुला कि सर आप यहां कमसगा मैं एजे विजिटिंग प्रोफिसर जे विजिटिंग फैकल्टी होकर रही है मैंने उनका रिक्वेस्ट में हम हुआ एजे विजिटिंग फैकल्टी जोइन क उसका वाद उसने बोला कि सर आप प्रोफिसर में क्यों नहीं कर रहे हैं तो मैंने हुआ फिर प्रोफिसर में जोइन किया मार्च बाइस में 2021 में हमको हुआ भाइस चंसलर का पोस्ट दिया गया एक्शुली उस दिन करीब 16 अदमी इंटर्वू में एपियर किया था जिसमे से हमको सिलेट किया गया एज़ वाइस चंसलर जी सर ही लब टू वर्क अट आरके डियेफ क्योंकि आरके डियेफ एक बहुत अच्छा इन्वसिटी है जहां इतना इज्जत मुझे मिल रहा है कि कहीं भी हमको इतना इज्जत आज तक मिला नहीं है अब सही कह रहे हैं सर शि स्टूडेंट का साथ भी स्टूडेंट को नाम से नहीं बुलाता हूँ अपना फैकल्टी को नाम से नहीं बुलाता हूँ मैं सबको बेटा बोलकर संबधित करता हूँ जी यह गुरु कुल परमपराव की बात हो गया सही है सर और सही बात है बहुत इंट्रेस्टिंग भी ह में इतना लंबा अनुभब उनको विद्धियार्थियों को प्राप्त होता होगा तो बहुती खुशनसी विद्धियार्थि हैं अब जैसे कि आपने कहा भी RKDF उनिवस्टी एक जो जार्खन में लीडिंग प्राइविट उनिवस्टी के सम्हू का एक बड़ा हिस्सा है कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर अप्लिकेशन, आर्ट्स, सोशल साइंस उसका बाद आपको कोमर्स, साइंस, एपको लॉव, देन माइनिंग हर तरह का कोर्स चल रहा है हम लोग यह भी मेडिकल का कोर्स सुरू क्या नहीं बट बहुत जल्दी उसको भी सुरू करूंगा क्योंकि लास्ट मीटिंग में गवर्नास साइब ने जो हमको एडवाइज दिया था, मेरा वो एडवाइज बहुत अच्छा लगा, बोले थे गवर्नास साइब ने कि एक चीज़ आप देखिये कि जो पैथलोजी डिपार्टमेंट है, उसमें जो टेकनीशियन है, वो अप अपना इंकाम नहीं कर पा रहा है, क्योंकि उनका पास सर्टिफिकेट नहीं है, अपने ये सुरू किजिये, तो वो मेरा दिमाग में आया, उसलिए मैंने भी मैनेजमेंट का बहुत सारे सर्टिफिकेट कोर्स सुरू किया हूँ, जिस दिन मेरा मेडिकल सुरू होगा, उस जिन से मैं ये सब चीज भी मैं सुरू कर दूँगा, ये तो बहुत जरूरी है सर, क्योंकि जहारखंड को बड़े अच्छे स्चूट्स, बहुत सारे कोर्सिस चाहिए, चुकि यहां के विद्यार्थी तो बहुत गरीब हैं, बहुत गाउं के दूर दराख्षित्र में जो है, वो कैसे पूरी हो, उसके लिए तो सब को मिलकर सरकारी ब्रैवेट, जितने में चुशन से हैं, ये हमारा सबसे बड़ा चीज है, हमारा जो फीज है, बहुत कम है, हमने ज़डखंड का इंटीरियर पाट से बच्चों को उठाका लाता हूं, जिसको ठीक से बात नही करना आता है, और वो जब यहां से पासा उट करके जाता है, तो एक समाज के प्रतिष्टित आदमी के तरह जाता है, इस बार का मेरा जो प्लेस्मेंट है, जो प्लेस्मेंट, करिब करिब हंडिट परसेंट है, बड़ी खुशी बात सर, बदाई सर, वहां, हंडिट है ये हमारा faculty हमारा student का खुद का मेहनत का फल है बिलकल को खुद का मेहनत का और उनका देखिए उनका जो है उनको फीज देने का भी पैसा नहीं है तो मैंने बैंक का साथ tie up किया है यह भी वो बैंक उसको funding करेगा और वो जब नोकरी में जाएगा तब उसका interest लगेगा और वो तब उसको बैंक को refund करेगा वो पैसा यह तो बहुत अच्छी बात है सर और क्या मतलब जैसे government की जो योजनाय है scholarship की क्या वो भी लागू है यह हमारे यहां काफी लागू है जैसा equal line है ट्राइवर्स वाला जितना भी है वो ह यह सब छोड कर जो in general है यह सब छोड कर मेरा एक chancellor का scholarship है merit-based scholarship जैसा 50-55% को हम लोग छाडखांडा और भिहार के चत्रों को हम लोग certain portion का scholarship देते then 55 to 60 then 60 to 65 then 65 to 70 इसमें जो highest number में जाता है उसको course भी almost आधा हो जाता है अच्छा यह तो बहुत अच्छी बात है सर यह मेरा chancellor maim का scholarship है जो हम लोग provide करते हैं यह बहुत अच्छी बात है सर कि आप विद्यार्थियों को सरी पढ़ा ने रहे हैं बलकि आर्थिक जो एक तंगी ह जो कि उनके जीवन की सबसे बड़ी बाधा होती है कि financial crisis के कारण ही वो नहीं पहुँच बाते हैं तो उसको भी अगर support इस तरह से मिलता है तो यह बहुत ही मतलब हम क्या बोलें कि अपने रुप में एक standard format है किसी भी university के लिए खास तर पर private university के लिए क्योंकि कई बार private university के यह भी term आता है कि वहां तो सिर्फ सर्फिकेट भी ऐसे बढ़ जाता है बहुत स्रीयस लोग नहीं बात बोलते हैं बट मैं सुरताओं को बताता हूं कि ऐसी बात नहीं है सरकारी और private university सभी human resource development group में बहुत काम करें और जिस तरह से अभी हमको चैटर जी सर बता रहे हैं जो हुनर भी होना चाहिए ताकि वो जीवन की किसी मोर पर अपने हुनर का इस्तमाल करके अपने life को आगे बढ़ा है और positive सोचे तो कुछ ऐसे skill based आपके हाँ प्रोग्राम स्वाइशा है Actually हमने काफी M.O.U. Reputed National University International University के साथ साइन किया हूँ बड़े-बड़े company के साथ साइन किया हूँ जो लोग हमारा बच्चे को training, internship और job का placement देता है इसमें क्या हो रहा है कि यह लोग जो लोग training दे रहे हैं यह भी मेरा free up cost है इस चीजिसी में हम गया था उसने हम से筆जा हम बहुत हम नहीं देंगे क्यूंकि हमने आपना बहुत गरीब बच्चा को यह सिछा दे रहे हैं उसका पस जेब में पैसा नहीं है कि वह आपको दो महिना के लिए आपको इतना पैसा दे है हमने उसका साथ यह मुयूग किया ही नहीं तो मेरा यह जो यह है इसमें स्ट्रीप जॉब का नहीं यह नहीं है वो अपना इंटर्प्रनेट्सिप भी खोल सकता है यह भी हमारा जो हमारे फैकल्टीज है वो उनको इस तरह का कोचिंग टीचिंग सब दे रहा है और वो भी ओन सब्सक्राइब उसको अलाइन दे रहा है जो ऑफलाइन है ऑफलाइन में दे रहा है पांच बाजे का बाद यह हमारा सुरू होता है यह बहुत अच्छी वात है सुनकर बहुत ही अच्छा अनुभव लग रहा है कि आप लोग शात्रों के लिए जो जहार्खंड के चात्र ह जो भी विद्यार्थी होते हैं, उसोचते हैं कि अच्छे शिक्षा के लिए बाहर जाएं, क्योंकि जो गवर्मेंट उन्वस्टीज भी हैं, उन पर बहुत लोड है सर्, कैपसिटी से ज़्यादा वहां ग्रॉस इंडॉल्मेंट रिशियो है, तो इस क्रम में क्या होता है कि जो उडिसा है या फिर उत्रप्रदेशिया फिर सौथ के जो यूनिवस्टीज हैं, वो विद्यार्थियों को लेकर जाते हैं, और क्या पढ़ाया जारा नहीं पढ़ाया जारा है, इसकी कोई बहुत जाता वहां पर ओरिट होती नहीं है, उसमें बच्चा जब निकल कर भी बिश्विद्याले के सर, इतनी भागा भागी, चुकि आप वाइस चैंसलर हैं, तो सब की जवाब दही आप पर है, एक विद्यार्थि की तबियत ही खराब हो तो आपको पता चलता होगा, जरूर हो तो ऐसे दोड़ भाग वाले जिंद्गी की दिन चरिया कैसे मिंटेन कर करते हैं, ताकि जो भी ब्यस्त हैं वो आपके नियम को फॉलो कर सकें, देखिए मेरा एक ही लक्षा है, यह भी RKTF इनवसिटी को मैंने पहला तो जड़कंड का नंबर बन इनवसिटी के रूप में लई जाओंगा, और उसका बाद विश्वस्तर में इसका आलग पचान द दूँगा, जिसके लिए मेरा फॉरेन इनवसिटी से लगातार मेरा पास कोर्रस्पोंडेंस आ रहा है कि आप हमारा साथ M.O.U. कीजिए, हम आपको इतना बच्चे को आप फ्री अप कोस्ट ट्रेनिंग दूँगा, जिसमें उसका अपसरी पैसेज में लगेगा, मगर यह आपको उसका राना, पढ़ना सब यहां उसका फ्री रहेगा, यह भी हमारा साइन हुआ नहीं है, यह इट इस अंडर प्रोसेस, यह बहुत अच्छे बात है सर कि छात्र के लिए इतने सारे बाते करते हैं, आप अपना रूटीन कैसे मेंटेन करते हैं, दिके मेरा एक ही रिजल्ब करता हूँ, दूसरा फैकल्टी का हेल्प लेकर भी मैं उसको तुरंट रिजल्ब करता हूँ, तो एही मेरा भी एक लच्छा है, यह छोड़कर मैंने भी दूसरा किसी में भी धेननी दे रहा हूँ, बिलकुल सर, एक लक्ष एक दिये, अब क्या है कि छात्रों के चरत्र निर्मान होना बहुत जरूरी है, प्रदानमंत्री जी भी कह रहा है कि राष्ट का विकास तभी होगा जब नौजवान च्छात्र जो है, वो चरत्र निर्मान के साथ-साथ इस देश का प्र निर्मान करें, क्योंकि युवाही देश का निर्मान करता है, तो चरत्र के अंदर क्या होना चाहिए एडुकेशन, चरित्र इसके बारे में हमेशा उनको कहा जाता है हमारा होस्टेल में कुछ भी ड्राग्स बोलिए नेसा का चीज़ हम लोग ये नहीं करते अगर उइसा बच्चा एक भी मिल गया मैंने उनको निकाल देता हूँ ठोकि एक सड़े हुए आम के लिए बांकी सांब आम सड़ जाए ये मैं नहीं चाहता हूँ उइसा बच्चे भी एक आद को मिला है जो जिसको हमने निकाल दिया है मगर इटीज ए वेरी फ्री और फियर गेम टूबी ये बहुत दूशी बात है सर और आज आप हमारे स्टूडियो में आया है सर हमारे शुरता आपकी बातों को सुन रहे है और आपकी उर्जा वो काबले तारीफ है सर आप चेहरे पर जो चमाख है मैं सभी शुरताओं को बताता हूँ कि कई लोग बोलते हैं आज कल मैं युवाव को देखता हूँ रहे आर मैं तो ठक गया हूँ अब कोई मुझे उम्मीद नहीं है मैं क्या करूँगा मैं बोर हो रहा हूँ बट सर आपको देखने के बात आपकी उर्जा को देखने के बात लगता है कि उन्हें आपसे भी मिलना चाहिए शुरुताओं के लिए आप अंत में चलते-चलते क्या संदेश देगे शुरुताओं के लिए मेरा यही संदेश है कि सफलता प्राप्स करने के लिए कठीन परिश्रम आपको करना है बिल्कुल धज रखना है लगन रखना है यह भूती अवश्रक है तभी आपको इमानदारी पूर्वक मंजील पाना निश्चित तय है बिल्कुल आपने सही कहा है सरी आजकर धर की ही कमी है लोग आजकर शौटकट चाते है वो रास्ता नहीं है आपको धज भी रखना है आपको परिष्टम भी करना है यह आपका लगन के साथ और निश्ठा के साथ करना चाहिए जो आपको बाद में समाज में एक प्रतिष्ठीत आदमी करके पजार मिले सभी यही चाहते हैं हमारे शौता भी यही चाहते हैं चाटर जी सर उन्होंने कहा कि मेरा तो एक मातर लक्ष है तो लक्ष को बांद कर चलें और सर आप हमारे स्टूडियो में आए आपने बहुत केमती समय निकाला है और हमारे बीच में अपने बातों को रखा है सर पूरे रेडियो खांचिक परिबाल तरफ साब का बहुत बहुत धन्यवाइब बहुत बहुत धन्यवाइब तैंक यू बेरी मच आइम अलसो बेरी मच अबलाइज तो आल अफ यू तो इंवाइट मी और गिब मी दिस ओनर तैंक यू सर पासपुड़ सर वाइब